हेलो माई डियो स्टूडेंट्स के लिए जो की बोर्ड एक्जाम फेस करने वाले हैं 2022-2023 में देखें पिछले कुछ सालों से कोविड से पहले से भी कुछ नो कुछ सीवेसी कॉंटिनियूसरी चेंज करता रहा है अच्छे सीवेसी की तरफ से ओफिशिल नोटिस है जो की 21 अ बच्चों के लिए बात है कि इस सारूं का स्लेबस क्या होने वाला है एक्जाम पैटर्न क्या होने वाले है क्योंकि यह जो साल है 2022-22 वाला जो साल है इसमें बच्चे टर्मवाइज पेपर दे रहे हैं अब बहुत जादा दिनों से बातते आ रही थी कि अभी करनी चाहिए यह हम इस वीडियो में देखने वाले हैं वीडियो अपने पूरी देखनी है को आपके लिए बहुत इंपोर्टन बात है इसमें रहने वाली है तो एक बार सी बेसी को नोटिस देख लेते हैं क्या नोटिस है ओल हैट्स ऑफ इंस्ट्यूशन एफिलेटर टू सीब्सक्राइब क्या है स्कैंडरी एंड सीनियर स्कैंडरी करिकूलम 2022-23 सीब्सक्राइब करेंड करता है जिसमें इक्जाम पैटरन के बारे में सारी बाते दी गई होती है अब यहां पर यह लिंक है अच्छा मैं इन दोनों ही मतलब नोटिस का लिंक आपको डिस्क्रिप् आपके बार क्या है कि हम लोगों ने बहुत जगह बात की देन हम इस रिजल्ट पर पहुंचे यह बहुत सारी बाते होने लगेंगे बट अभी के लिए यह बता आ गया है कि साल एंड में होगा और जाता थांसर देएंगे कि एनवल एक्जाम होने वाला है ठीक है न और यह है कि इन दे एंड जो है सैंपल कॉशन पेपर विद डिटेल डिजाइन ऑफ दिए कॉशन पेपर विल बी मेड अविलेबल एस सी बीसी अविलेबल ओन सी बीसी वेबसाइट इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम और यह साइन किये गए हैं जो सी बीसी के डारेक्टर है जोसेफ इमेंवल जी विद शेयर दिक कर्यूकूलम एविलेबल ओन जो वेबसाइट पर कोर्यूकूलम है ठीक है अब दिए वार से लेबस देख लेते हैं बेटा जी यह हमारी केमिस्टर वात करते हो तो हमारी केमिस्टरी की एंसेयर दिए 16 chapters है total ठीक है अगर आप book wise बात करते हो तो first book में 9 chapter है and second book में 7 chapter है तो इस तरह से हमारे 16 chapter हो जाते हैं जब हमारा term wise लेवस था तो 13 chapter थे बट अभी CBSC ने सारा system कदर कर दिया मतलब totally unexpected किसी ने भी नहीं सचा था कुछ ऐसा होगा अब सिर्फ 10 chapter रहें हैं अब वह सारे बच्चों सचेंगे बढ़िया है सर दस chapter हाँ बिलकुल बहुत बढ़िया है बट दिक्कत कब हो जाएगी अगर CBSC ने बोल दिया कि यहां पर CBSC वाले बच्चे पिछे हो जाएंगे क्योंकि वह देखिए अपने बोर्ड के लिए प्रिपेर करने वाला है किस तरह से मतलब मैं तो चाहूंगा कि इसी तरह से जो बच्चे बोर्ड के लिए जो प्रिपेर करके जाएंगे वह उन्हें फाइनल में मिले क्योंकि सेम जो है बेटा आपका स्लेबर चेंज किया गया है फॉर 11th क्लास ओल्सो ठीक है चलो एक बार आज आतने हैं टोपिक पे आतने हैं कि क्या क्या है किस तरह से चेंजिस है तो जो आपका फर्ट चेप्टर है वो फीजिकल केमिश्ट्री का है सॉलुशन जो कि 7 मार्ट केमिश्ट्री फीजिकल केमिश्ट्री का है केमिकल कानेटिक्स फीजिकल केमिश्ट्री का है फीजिकल केमिश्ट्री में पहले हमारे 5 चेप्टर होते थे अभी 3 चेप्टर है दो चैप्टर डिलीट हो है, solution and solution, ठीक है, और ये चैप्टर जो है, इनमें बड़िया numerical साथ में है, और overall मिला के, जो हमारी physical chemistry बनती है, वो बनती है, 23 marks की, तीन चैप्टर, 23 नमबर बहुत जाद है, और यहाँ पर एक बात निकल के आ रही है, कि एक चैप्टर, जो कि पहले इतनी जट नहीं दी जाते हैं, जिसको electro chemistry, 9 marks, आगे बढ़ते हैं, next बात करते हैं, तो next हमारे पास है, dnf block element, यह हमारा inorganic chemistry का chapter है, जो की 7 marks का है, coordination compound, यह भी हमारा inorganic chemistry का chapter है, again जो की 7 marks का है, तो inorganic chemistry हमारी आने वाली है, 14 marks की, इसके बाद हमारे, मतलब book 1 में से, यह जो जा करना है, भाई, 5 chapter करने है, अब चलते हम लोग book 2 की तरफ, book 2 में से भी हम लोगों को 5 chapter करने को इन्होंने बोला है, ठीक है, हलोलकेन, हैलोरीन, एक और्गैनिक chemistry का chapter है, अल्कॉल, फिनोलिथर, और्गैनिक chemistry का chapter है, अल्डियाइड की टॉन्स कार्बोकसिलिक एसिड, औ यह और्गैनिक chemistry का chapter है, लगबग, लगबग सभी chapter को बराबर इजद दी गई है, और्गैनिक chemistry में, मतलब हैलोलकेन, हैलोरीन को देखते हो, 6 marks का आता है, अल्कॉल, फिनोलिथर, 6 marks का है, माइस भी 6 marks का है, अल्डियाइड की टॉनिक, बहुत बड़े chapter है, 8 marks का दिया है, और biomolecules, जिसमें biochemistry mix है, तो यह हमारा 7 marks काता है, तो यहां से हमारी organic chemistry जो बनती है, वो बन जाती है, 33 marks की, ठीक है न, on and average, 6 की अवरेज यहां से निकल के आ रही है, ठीक है, और वहां पर हर एक chapter की अवरेज लगबग, 7 की निकल के आ रही है, physical chemistry में और inorganic chemistry में, तो बड़े कुछ इस तरह से है, अब बात करते हैं कि topics की, देखो या, यह मुझे लगता है, CBAC ने बहुत अच्छा किया, क्योंकि topics के base पे थोड़ी सी confusion थी, कि CBAC ने पहले कुछ chapters में से topic delete कर रखे थे, तो वो topic कुछ ऐसे देर confusion रही जाती थे, कि इसरे topic deleted है कि ने, अभी CBAC ने क्या किया है, पूरा chapter करना है, लाइक अगर आप chapter की बात करते हो, solution की, उसमें type of solution, expression of concentration of solution, of solids in liquid, solubility of gases in liquid, solid solution, round flow, colligative properties, जो types हैं इसके, determination of molecular mass using colligative property, abnormal molecular mass, vent of factor, यह सभी topic हमने करना है, यह मतलब, NCRT book में, जो भी आपको दे रखोगा नो, वो सब कुछ करना होगा, कुछ भी deleted नहीं है, इलेक्ट्रो कमिश्री में अगर आप चलते हो, जो कि बहुत बढ़ा chapter है, 9 marks का है, redox reaction, EMF of a cell, standard electrode potential, nurse equation and its application, relation between Gibbs energy change and EMF of a cell, इसमें बहुत जाधा portion तो 11th class में redox reaction में अपने पढ़ा भी होगा, इसको बढ़ा, conductance in electrolytic solution, specific and molar conductivity, variation of conductivity with concentration, collars low, electrolysis and low of electrolysis, farad low, dry cell, electrolytic cell, galvanic cell, lead accumulator, fuel cell, corrosion, overall मिला के मैं बोल रहा हूँ, कि chapter जो पढ़ने हैं, वो आपने पूरे पढ़ने हैं, मतलब में एक-एक topic पढ़ उसको कुछ फाइदा नहीं है, क्योंकि topics कुछ भी डिलीट नहीं हुए है, chapter डिलीट हुए है, repeat कर देनो, solistrate डिलीट हो चुका है, surface chemistry डिलीट हो चुका है, P-block, बहुत unexpected से बाद है कि P-block को डिलीट कर दिया, P-block मतलब इन और गैन केमिश्टी की ना जान बसती थी P-block में, ठीक है, बस थोड़ा सा अगर CBSC, मैं चांगा आप लोग कमेंट सेक्षन होता है कि आप लोगों को इस रहे बस कैसे लग रहा है, personally मुझे लगता है कि J-E-Need और C-U-E-T में भी उन्हें बोलना चाहिए, कि हाँ यार यह chapter नहीं करने है, बट अगर वो बोल देंगे J-E-Need C-U-E-T में आपको करने पड़ेंगे, थोड़ी से दिख्कत हो जाएगी, फिर मतलब इन बातों को कोई सेंस नहीं बनते है, क्योंकि बोर्ड की तो वैसे भी कोई इंपोर्टेंस लगबग, बोर्ड की परसेंटेज की तो वैसे भी कोई इंपोर्टेंस रही नहीं है, क्योंकि C-U-E-T तो बच्चों को दे नहीं है, तो एक और नोटिस जल्दी रिलीज करना चाहिए, कि हाँ यार यही सिलेबस C-U-E-T जे ही नीट में रहेगा, या नहीं रहेगा, और एक बात में बताता हूँ, कि exam pattern की बात में बताता हूँ, कि क्या है, domains है, remembering and understanding 28 marks काहएगा, applying 21 marks काहएगा, analyzing, evaluating and creating 21 marks काहएगा, बाकि for more details, kindly refer to sample quotient paper of class 12, for the year 2022-2023, to be published by CBSC at its website, वेबसाइट अभी तक CBSC का सेंपल में पर नहीं आया है वाई आज तो सलेबस ही आया है यह बहुत अच्छा है कि बहुत जल्दी इन्होंने सलेबस बता दिया ज्यादा लंबी बात को नहीं खिंचा है कहीं ऐसा ना हो कि बहुत ज्यादा अच्छे ने कर भी लिया होगा तो उनको थोड़ा सा बुरा लगर होगा बढ़िया वडिया कॉपी बनाई होगा चैप्टर डिलीट हो गया यह पहले चैप्टर रही उड़ा दिया ठीक है एंड से उड़ा दिया अगरो वह तो पड़े नहीं होंगे अभी तक किसी बच्चे यह बाकि कोई बात नहीं मैं हमेशा ही बोलता हूं कि यार सीवीसी में हमसे ज्यादा एक्स्पीरियंचड फैकल्टी बैठी हुई है जिनने हमसे ज्यादा पता है वह ज्यादा अच्छे सो सकते हैं कि क्या बच्चों के लिए सही है और बाकि गबराना नहीं है मैं जादा बच्चे बोले लगेंगे इसर बुक्स कौन सी ले मैं आपको यह बोलूँगा थोड़ी दिन लूग जाओ अभी मार्केट में पहले बादा बुक आज से बनना स्टार्ट करेंगे अब एक बार अपना 12 के लिए एम कितना है वो जुरूर पढ़ना कब से स्टार्ट कर रहे हो और जो पिछले साल के बच्चे है मतलब 2021-22 के उनको मैं यह बोलूँगा प्लीज जरी से अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देना जुनियों के पास होधार मैक्सिम बच्चों के पास यह वीडियो पहुंच आए ख्यार रखे बैटा जी मैं आपके साथ हूं और ए प्रीज टेक केर जैहिन